Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले chemistry ऑब्जेक्टिव में किस तरह से सवाल पूछे जाएंगे और आपको किस तरह से तैयारी करना है। तो प्लीज़ वीडियो में अंत तक बने रहे और साथ में अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का निशान को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, अब LNMU ने ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम कर दिया है। जब से यहाँ पे कोरोना वायरस आ रखा है तब से यहाँ पे फ्रेंड्स ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम कर दिया गया। और ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम से होता ये कि काफ़ी स्टूडेंट्स इसमें फेल हो हो जाते या प्रोमोट प्रमोटेड हो जाते हैं, क्योंकि देखिए थ्योरी का जो एग्ज़ाम होता था तो स्टूडेंट कुछ भी लिख देते थे और यहाँ पे एग्जामिनर कुछ नंबर डाल के पास कर देते थे। लेकिन अब ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, चार ही ऑप्शन रहता है। अगर ऑप्शन नंबर सी राइट है और आपने ए लिख दिया है तो आपको वहाँ पे आधा या कुछ नंबर नहीं दिया जा सकता, क्योंकि ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम है और थ्योरी में ऐसा नहीं होता था। तो कुछ यहाँ पे फ्रेंड्स मेरिट और डीमेरिट होता है ऑब्जेक्टिव और थ्योरी एग्ज़ाम में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी इसमें ऑब्जेक्टिव से फ़ायदा उन्हीं लोगों को हुआ है जिसका थ्योरी यहाँ पे अच्छा रहता है, ऑब्जेक्टिव में उनको कम लिखना पड़ता है। तो देखिए मैं आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ जो आपको थ्योरी सॉरी ऑब्जेक्टिव का तैयारी करना है। तो फ्रेंड देखिए ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन अगर आपको अच्छे से करना है तो आपको थ्योरी का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप ऑब्जेक्टिव का आंसर दे पाएंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे एक आपको दे देता हूँ किस तरह से सवाल आ सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि पूछा हुआ है a catalyst increases the rate of reaction because it. तो यहाँ पे देख सकते हैं आप क्वेश्चन कहाँ से पूछा जा रहा है, कैटलिस्ट से पूछा जा रहा है। अब कैटलिस्ट से आपको क्या करना है, कैटलिस्ट का आपको प्रॉपर्टी पढ़ लेना है, ये इसका रिएक्शन कब इंक्रीज़ करता है कब डिक्रीज़ करता है, उसका क्या कारण है। और उसके बाद फ्रेंड्स रिवर्सिबल जैसे कि यहाँ पे पूछा जा रहा है तो आपको रिवर्सिबल दिख गया तो आपको इसके अपोजिट इरिवर्सिबल रिएक्शन भी अच्छे से पढ़ लेना है। तो इस तरह से आप टॉपिक भी यहाँ पे अच्छे से पढ़ लोगे तो आप इस तरह से क्वेश्चन बना लोगे। तो आपको क्वेश्चन यहाँ से देखना है, यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कौन से टॉपिक से आपको पूछा जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं question number three, which is not a characteristics of a catalyst. तो लगभग कुल मिला के यहाँ पे आपको कैटलिस्ट से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया कि कैटलिस्ट से क्वेश्चन मिल रहे हैं तो आपको कैटलिस्ट अच्छे से अच्छे से पढ़ लेना है। तो जैसे कि देखिए यहाँ पे मैंने बता रखा था क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा है, in the reversible reaction a catalyst in the substance which. तो इस तरह से आपको क्वेश्चन थोड़ा बहुत पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या फाइव में, the effect of a catalyst in a chemical reaction is to change the. तो यहाँ पे आपको शॉर्ट इस तरह से ऑब्जेक्टिव भी अच्छे से तैयार कर लेना और साथ में थ्योरी को छोड़ना नहीं है, थ्योरी भी फ्रेंड्स साथ में पूछना है, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा हुआ है इससे रिलेटेड आपको पूछा जाएगा, बिल्कुल ये नहीं पूछा जाएगा बारह तेरह क्वेश्चन ऐसा हो जाएगा कि जो आपको बिल्कुल यही एग्जैक्ट मिल जाएगा, अलग से इससे रिलेटेड पूछा जाता है। तो जैसे कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ कैटलिस्ट, तो यहाँ पे इसका आंसर नंबर सी है, ऑल्टर द रिएक्शन मैकेनिज्म। तो आप थ्योरी पढ़ोगे तब ना आप ऑब्जेक्टिव का यहाँ पे दे सकते हो अच्छे से। जैसे कि यहाँ पे पूछा which of the following statement is correct incorrect, तो आपको थ्योरी का यहाँ पे पॉइंट्स आप पढ़ोगे तभी यहाँ पे आप आंसर दे सकते हो। उसके बाद क्वेश्चन देखिए क्या है, होमोजीनियस है, तो आपको हिट्रोजीनियस ही पढ़ लेना है, क्या होता है दोनों का डेफिनेशन, एग्जाम्पल कहाँ यूज़ होता है और इसका केमिकल रिएक्शन सब देख लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अ कैटलिस्ट इज यूज, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था उसका प्रॉपर्टी यूज़ कहाँ कहाँ होता है वो सब पढ़ लेना, तभी आप इन सब के आंसर दे पाओगे। उसके बाद यहाँ पे इन अ रिवर्सिबल रिएक्शन में क्या होता है, इरिवर्सिबल रिएक्शन में क्या होता है, ये सब आपको पढ़ लेना है। उसके बाद ये वाला क्वेश्चन है which of the following statement regarding catalyst is not true. तो कैटलिस्ट के बारे में आप यहाँ पे पढ़ोगे तभी आप इन सब के आंसर दे सकते हो। देखिए थर्टीन नंबर में भी वही पूछा हुआ है कैटलिस्ट के ऊपर। उसके बाद फोर्टीन नंबर में भी वही है, which one of the following statement about a catalyst is true. इसमें तो काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पे कैटलिस्ट के ऊपर दिए गए हैं, लेकिन आपको एग्जाम में इतना देखने को नहीं मिलेगा, कुछ कुछ देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स एटीन नंबर है और यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद which of the following is not an example of homogeneous catalyst. तो देखा यहाँ पे होमोजीनियस कैटलिस्ट के ऊपर सवाल पूछा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे सिक्सटीन नंबर में देख सकते हो according to adsorption theory of catalysis the speed of the reaction increases because. तो आपको यहाँ पे एड्जॉर्प्शन है, एब्जॉर्प्शन एक अलग टर्म होता है, एड्जॉर्प्शन अलग होता है, तो दोनों अच्छे से पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो ऑटो कैटालिटिक रिएक्शन है, ये सब आपने टर्म पढ़ लेना है। यहाँ पे आपको टर्म खाली एक आइडिया लेना है इस पूरा क्वेश्चन से। जैसे कि आप देख सकते हैं which one of the following is not an example of homogeneous catalysis. उसके बाद यहाँ पे रिएक्शन आपको पढ़ लेना अच्छे से, होमोजीनियस कैटलिस्ट का एग्जाम्पल कौन सा बताना आपको। उसके बाद incorrect in case of heterogeneous catalysis, तो यहाँ पे ज़्यादा हार्ड सवाल नहीं पूछा जाता, आसानी रहेगा। उसके बाद 22 में पूछा regarding criteria of catalysis which one of the following statement is not true. उसके बाद है the negative catalyst retard the speed because, तो इसका हो जाएगा बी आंसर। तो आप यहाँ से कुछ आइडिया ले सकते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने बता दिया है, आप वहाँ पे जाके इसको ले सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं द कैटलिस्ट यूज फॉर, ये ज़्यादा कैटलिस्ट पे, और ये 29 तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको टिक कर लीजिए, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है वनस्पति घी इज मैन्युफैक्चर्ड बाय, तो इसका आंसर हो जाएगा हाइड्रोजनेशन ऑफ ऑयल। ये कुछ इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो डायरेक्ट यहीं से पूछा जाता है, जैसे कि 32 भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार ये सब पूछा गया है क्वेश्चन सब। और आपको क्या करना है फ्रेंड्स, थोड़ा सा आइडिया ले लेना है प्रीवियस ईयर किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है, वहाँ से भी आपको टॉपिक से आइडिया ले लेना। उसके बाद यहाँ पे है ये सब क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है रिएक्शन वाले सब और थर्मोडायनेमिक्स से। ये सब आपको अच्छे से तैयार कर लेना, जैसे कि ये फोर्टी थ्री में तो आपको गैल्वेनिक सेल यहाँ पे रिएक्शन है, अकर्स ये सब पूछा जाएगा रिएक्शन से रिलेटेड। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप cell reaction for the cell, तो सेल रिएक्शन तो इतना इंपॉर्टेंट है कि तो हर बार आता ही है, आपको रिएक्शन निकालना आना चाहिए, कैसे निकालते हैं इसको। और यहाँ पे आप देख सकते हैं equilibrium constant for the reaction, ये सब भी आपको कैलकुलेट करना चाहिए। ऐसा क्वेश्चन है जो फ्रेंड्स हर बार आते ही है। और यहाँ पे देख सकते हैं आइसोलेटेड सिस्टम, ये कुछ थ्योरी आप थोड़ा इसको रिवाइज कर लीजिएगा। तो जो आपका सिलेबस है उसी से थोड़ा बहुत क्वेश्चन आप ज़्यादा हार्ड नहीं पूछेगा, हार्ड लेवल का जो आप बोलेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का इक्वेशन पूछा है तो आपको सेकंड लॉ थर्ड लॉ सबका इक्वेशन याद करना है। तो ऐसा छोटा मोटा क्वेश्चन फ्रेंड पूछा जाएगा आपसे। और यहाँ पे पूछा जा रहा है ये रिएक्शन ये क्या है ये, तो ये हमारा कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, सभी को मालूम होगा। तो फ्रेंड्स यही सब क्वेश्चन पूछा जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको हेल्पफुल रहा होगा कि किस तरह से आपको तैयारी करना है। इसका पीडीएफ आप ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सब प्रोसेस बता दिया है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको हमारी वीडियो का अपडेट मिलता रहे। Thanks for watching this video friends.